भारत के सविधान ने भेद भाव और चुवा चूच जैसी समाजिक बुराईयों को तो सविधानिक तोर पर 1950 में ही खत्म कर दिया था लेकिन ये बुराईयां समाज में आज तक खत्म नहीं होई हैं कहीं स्वर्नों द्वारा दलितों को कुएं से पानी नहीं लेने दिया जाता है तो कभी उन्हें मंदिर में नहीं खुशने दिया जाता या कभी दलित दूले को सिर्फ इसलिए मारा जाता है कि वो अपनी शादी में घोडी चड़ता है इसारा शोशन जाती के नाम पर आज तक जारी है जाती के नाम पर भेदभाव का एक ऐसा ही मामला तमिलाडू में तांगेयम के गाउं थैमपलायम से सामने आया है जहां पर एक नाई ने दलितों का बाल काटने से इंकार कर दिया जिसके बाद गाउं के लोगों ने नाई कृष्णन को समझाया लेकिन फिर भी नाई की जातिवादी सोच में बदलाव नहीं आया जिसके बाद गाउं में तहजिलदार और डियएसपी ने शांती बैठक की और नाई को समझाया समझाने के बाउजूद शुकरवार को उतने अपनी दुकान नहीं खुली आपको बता दें कि तमिलाडू की कई पंचायतों में अरुन थत्यार समुदाय के तक्रीबन 500 लोग रहते हैं प्रिश्णन लोगों के घर जाकर बाल काड़ते हैं साथ ही अपनी दुकान भी चलाते हैं गाउं के 56 साल के बुजुर्ट के अनुसार प्रिश्णन कभी अरुन थत्यार समुदाय के लोगों का बाल नहीं काड़ते क्योंकि हम दलित हैं वो सिर्ख पेरिया लंगा जो की बहु संक्यत समुदाय है उन्हीं लोगों को अपनी सेवा देते हैं जिसकी वज़ा से हमारे समुदाय के लोगों को शहर जागरबाल कटवाना पड़ रहा है दूसरी तरफ नाई के खिलाफ शिकायत करने वाले तमिल नाडू छुआचूत उन्मूलन फ्रंड के जिला सचिप का कहना है कि दलित भेदभाव के बारे में कुछ भी बोलने से बच रहे हैं क्योंकि उन्हें उत्पिलन का डर है सवाल ये है कि आज के समाज में भी जातिकत भेदभाव क्यों है ये खुले आम सविधान का उलंगन है जब तक स्तमाज में जाती ववस्ता है तब तक इस तरह के भेदबाव होते रहेंगे ब्यूरो रिपोर्ट नेशनल दस्तक